नमस्कार दोस्तों स्वागेत आप सभी लोग आज के इसने वीडियो में तो आज के इस वीडियो में हम आपको वरांसी के पांडेपूर से आजमगर रिंग रोड का जो कट है वहां तक जो फोलेंड की सड़क बन रही है उसका फुरा प्रोग्रस अबडेट आपको हम दिखा रिंग रोड की तरफ चला जा गया रास्ता और इसको हम लोग बाएं साइड चलेंगे और यह वाला जो रास्ता है आपका यह पांडेपूर की तरफ निखर जाएगा इसमें आप देख रहेंगे कि यहाँ पर रिंग रोड के पास से यह सड़क का निर्मान कंप्रीटेड ह आपको फॉल लेन की एकुल सड़क बन रही है जिसमें से आपका बीच में डिवाइडर का वे निर्मान हो चुका है साथ दोनों साइट जो है आपको लोही की यह बेरिकेडिंग की गई है वो भी कंप्लीटेड है जो लाइटिंग के ववस्ताह आप देख रहे एंगे कितना 22 दिन हजार आपको देखने को मिल रहा होगा दोनों साइट से साथी साथ बीच में आपका जो डिवाइडर है उसमें भी लाइटिंग के वैवस्था कर दी गई है कि देखने आप और रोड भी पुरा च्छे तरिके से बन चुका है और इधर के लोगों को अब थोड़ी तो रात होई गई है साथ इसाथ आपका जो डिवाइडर है उसमें प्रेड पोड़े भी लगने स्टार्ट हो चुके हैं जब यह बड़े बड़े हो जाएंगे तो मतलब काफी बेंटिन जिस आपको देखने को मिलेंगे नाला इधर बन चुका है तो आप जो देख रहे थे उदर उसी तरह से अब हम आपका देखे तो दिर दिरे बेलवा बजार के पास आ चुके हैं और यहीं से आपका जो जाएं साइड है आप एक गेट यह देख रहे होंगे यह मुंसी प्रेम चंद स्मिति द्वार है आगे आपका जो यह लमही की तरफ चला जाएगा और सीज आगे बढ़ते ज रास्ता निकल जाता है जी देखिए बेलवा बब मंदीर इधर था और वो स्रिफ्टों के पीछे बन चुका है तो इसी तरह से इस रास्ते पर जितने आपके मंदीर आ रहे थे सब को स्रिफ्ट किया रहा है तो भी काम काफी जोड सोर से चल दाए आगे आपको जो बीच पी डिवाइडर है इसमें इतना स्पेस होना चीजिससे आपको प्रेल पौदे लगाए जा से किदो सिंगल बीच में लाइट भी लग जा रहा है साथी साथ आफा प्रेल पौदे भी लग जाएंगे कि देखे चलिए अब देदर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो जैसे जिमान होता जा रहा है लोग तो यह रात की सांस लेते जा रहे हैं इधर देखिए इधर गिट्टु टी यह बीच गया है अगधर स्रिफ्ट होने हैं इधर साइट खंबे देखिए स्रिफ्ट होंगे जो बिजली के खंबे हैं कि उनको भी देदर हटाके मुझे लग रहा है कि जो आपका सर्विस को डूर बना हुआ है जिसमें नाला है और साथी साथ आपके जो केबल लोगले तार हैं सब उसी में डाले जाते हैं तो यह इस्तिति अभी दिवर्तमान की आपको दिखाने का प्रयास कर रहा कि अज़री ख्याते हैं धाले मुझे कर बोगे नाले के साथी सादी वहां पर घृटो पक्ले माजह चला जाता है तो आपको बनात बता दे की की कि वह घणा भूर हैं तो बनगी को अब है कि यह चोरा है वहां से लेकर के यह रिंग रोड तक यह कुल चार दिसमन एक क्लिम्मटर की सड़क है इसके अलावा इसी के अंतरगा दापवा जो बाइपास वाली जो सड़क है दो लेंग की सड़क वह भी बन रही है लगवग डाही क्लिम्मटर लंबा तो इसमें कुल लागत की बात करें तो लगवग दोस्तों अठारे को रूपे इस पर खर्च हो रहे हैं अब देखिए अब हमनों ध्रे दरे उन्हीं इलाकों में पहुच रहे हैं जहां पर आपका मकानों खानी सब तूट चुके हैं यह मंदिर भी कैसे इतर स्रिप्ट हुआ कि यह प्रेड़ की कटिंग होगी यह देखिए देखरेंगा आप दोनों साइट से जितने भी मकान और दुकान थे मितलब जितना दूर तक रोट बनना है वो सब तोड़ करके हटा दिया गया है तो आप आप देखिए तो जो में पांडेपूर का जो मार्केट है उधर साइड अभी कानों कानों नहीं तूटे हैं तो थोड़ा सा हिस्सा बचा हुआ है उधर तूटेंगे देखना है कि इस तर से पूरा तूट चुगाया है और देखिए सामने आपको दिखरा होगा ए एकदम रेडी है और यह जो पेड़ है यह देख रहे हैं इस पेड़ के पास की मंदिर था इसको पूरा हटाया जाएगा इसी तर से आप देखे तो वरनारस में जित्ते भी प्रोजक्ट चल रहे हैं सब में आपका जो है जित्ते भी मंदिर यह और कोई धानमे के थिल जो आ रहे हैं सबको मतलब जगह देखर करके पीछे बनाये जा रहा है शिव्ट किया जा रहा है इस तरह से देखिए तो काम चल रहा है इदर तो लगदा पूरा का पूरा सब कुछ तोड़ दिया गया देख रहे हैं इस तरह से देखने में काफी जीब सा लगता है जो पूरा निजमान कारे हो जाएगा सब लोग अपना सेटल हो जाएंगे देरे तो फिर यह सही लगेगा देखने में और यह रास्ता मतलब आजमगर जाने के लिए मुख्यूरूप से प्रयोग मिलाया जाता है जो लोग बनारत से आजमगर जाते हैं इसी रास्ते को अपयोग करते हैं काफी जादा इसमें ट्रैफिक होनी के वज़ए से लोगों को काफी दिक्कत होती थी पहले और इस रोड में पहले बहुत जादा गड़े भी थे जिससे जात्रियों को काफी दिक्कत होती थी अब देखिए तो पूरल में पूरी सड़क बन जाएगी तो लोग रहात की सांस लेंगे अब इधर आपका डिवाइडर के काम होना स्टार्ट होने वाला है तो यह इसी त सब्सक्राइब का देखने एक हां सिफ्ट होगा वाक्या जो वर्तमान की प्रिस्तिति आप देखी रहे हैं कि देखी इधर लोग खुछ से ही लोग तोड़ रहे हैं नहीं तो अगर प्रसास्विन के तरब से तोड़ा जाएगा तो वह उसका भी चार्ज करेगी इसलिए ल और काफी मतलब नैरो हो जाता है रास्ता कि जिस तरह का ट्रैफिक है उसको देखते हुए अब हम लोग आपका पांडेपूर का जो में मार्केट है महाँ पर अब हम लोग देदर पहुच रहे हैं और यह रास्ता तो जादा ही खड़ाब हो गया इधर पर देखिए अब मरम्मक तो होनी नहीं है पूरा जब बनेगा तब ही बनेगा यह तब तक जो तिक्केट है वो सहना पड़ेगा लोगों को चलिए रोड बन जाएगा तो फिर से रहेगा इसी तरह से और जित्ते भी मनारस में एंट्री के लिए रोड है सबका कायकल्प इसी तरह से हो रहा है कचेरी संदहा वाला हो गया कि दीन द्याल उपधिया जंक्सन से पड़ाव तक जो रूट बन रहा है फिर पड़ाव से राम नगर इधर आपका मोंसराय वाला रूट तो मतलब हर तरब जो है सल्कों का चोड़ी करन का का काम चल रहा है जो हम लोग आपका पांडे पर चो रहा है दोस्तों देदर पोचने वाले हैं और इधर अभी कुछ खास विसेस कर काम अभी हुआ नहीं है अब देदर लोग जो है मगानों काने सब तोड़ रहे हैं बाकी इसके बाद जो है आपका दोनों तरब से सर्विस पूड़ बनने काम जो है इधर अब रफस्तार पकड़ेगा फिर डिवाइडर बनेगा इसी दरफ से काम हो रहा है पहले सब कुछ तोड़ा जाएगा फिर सर्विस कोड़ बनेगा फिर डिवाइडर फिर सब्सक्राइब बनने का का तो दूसका और कुछ है इस पर अगर अपडेट आएग तो मैं आपको दिखाने का प्रयास जरूर करूँगा इसके लिए आप लोग के चैनल से जूड़ जाएगा अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये तो चलिए दूस्तों मैं वीडियो अपसमाप करता हूँ थोड़ी दूर कर आपका पंडे पुछ और हाई जाएगा पुछ और अपडेट होगा तो हम आपको दिखाने का प्रयास करेंगे चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में किसी नही जनकारी के साथ तब तक के लिए हर अर्मादेगा